चलिए दोस्तों आज हम लोग कुछ रोचक जान करिया के बारे में जानेंगे साइद आपको नहीं पता होगा कि कुछ ऐसे वी चीज है जो अजीबू गरीब है जैसे अगर हम लोग हेड़फून का उप्योग करते हैं तो अगर एक घंटा तक उप्योग करें तो कान में साथ गुना मतलब साथ सो गुना बेक्टिरिया बढ़ जाती है ठीक है और इसी तरह अगर हम लोग जब प्याज करते हैं तो हमारे आसू होते अगर उसमें हम लोग च्विंबक चबाते हुए उप्योग करें तो आसू नहीं आएंगे क्योंकि ये जबडो के लगतार चलने के कारण आग के बाहर तक नहीं आ पाता दोस्तों हम लोग बता दें कि अंग्रेजी के एक वर्ड है राइथम वह सबसे बड़ा वर्ड है जिसपे भॉयल का प्रियोग नहीं हुआ है ये सबसे रोचिक ची बात है कि माचिस के विस्कार होने से पहले लाइटर का विस्कार हो चुका था ये चीज और जान लिजे आप कि उंगलियों के निसान जैसे जीव के निसान भी अलग अलग होते हैं उसी तरह जीव के निसान भी अलग अलग होते हैं अब यह जान देजे कि हम लोग को प्यास क्यों लगता है कि प्यास इसलिए लगता है हमारे जो पानी है उसका एक परसेंट कमी हो जाती है हमारी बोडी में इसे कारें हमको प्यास लगना लगता है एक ऐसा पदार्ध खाय दे पदार्ध है जिसको हम लोग सालों तक रखेंगे तो वह कभी खराब नहीं होता है उसका नाम सहद है एक सबसे इंपोर्टेंट बात कि मनुष्य बीना खाय पिए एक माहा तक जिन्दा रह सकता है जबकि पानी बीना पिए वह एक सब्ता भी जिन्दा नहीं रह सकता और ये जान लिजिए कि धावनी की गती हवा की अपेच्छा अस्टील में पंद्रा गुनी अधिक होती है छिकते समय मनुष्य के हिर्दे की गती एक मिलियन सकेन के लिए रुख जाती है और ये भी जान लिजिए छिकते समय मनुष्य का आँख खुला नहीं रहता है और हम लोग ये भी जान लिजिए कि हम लोग जो अर्थ में रहा रहे हैं उस अर्थ का नाम एक देवता के नाम पे है